नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। लोकसभा चुनाव के नतीजों में मात्र कुछ दिन शेष और इसी बीच आपको बता दें एक हफ्ते से भी कम का समय बचा है और इसी बीच रुझानों की बात करें तो सट्टा बाजार के रुझान जैसे आ रहे हैं, साफ तौर पर देखा जा रहा है कि हर सट्टा बाजार ने भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी की जीतने की भविष्यवाणी की है। चलिए आज बात करेंगे नए सट्टा बाजार की, वो है Mumbai का सट्टा बाजार। दर्शक, Mumbai का सट्टा बाजार क्या कहता है? फलौदी सट्टा बाजार ने भी BJP की जीत की भविष्यवाणी की है और फलौदी ने यहां बात करें तो BJP को उत्तर प्रदेश में पैंसठ से ज्यादा सीट जीतने का अनुमान जताया था। इसी बीच आपको बड़ी खबर बता दें कि मुंबई सट्टा बाजार के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को मिलाकर के यहां जो सीटें हैं, BJP की बात करें तो उन्होंने बोला है सट्टा बाजार के आकलन में जाएं तो BJP को दो सौ पंचानवे से लेकर तीन सौ पांच सीट भाजपा के पक्ष में है और Congress के लिए बाजार का पूर्वानुमान पचपन से पैंसठ सीट। देखिए Congress यहां सौ से सिमटती हुई नजर आ रही है दर्शकों। इसी सट्टा बाजार में भी Congress का कोई जोर नहीं चला और बाजार कभी चार सौ पार नारे का समर्थन भाजपा के नेताओं के द्वारा जो किया गया वो नहीं किया। जाहिर सी बात है, हर विश्लेषक कह रहे हैं कि चार सौ का नारा भले दे दिया गया हो लेकिन उतनी सीटें आने की चांसेस नहीं है। जहां भी हो आप जितने भी मजबूत हो, लेकिन India अलायंस भी है और कहीं-कहीं पर प्रशांत किशोर ने भी कहा कि विपक्ष उतना ज्यादा कमजोर नहीं है, लेकिन हाँ वोट में तब्दील लेने में अभी उनको समय लगेगा, जैसे प्रचंड बहुमत BJP को आता नजर आता था। अब इसी में मैं आपको बता दूं, यहां पर बातचीत करें तो सट्टा बाजार के मुताबिक तीन सौ पचास सीटें भी संभव सट्टा बाजार को BJP की नहीं लग रही है, BJP प्लस एनडीए की मैं बात कर रही हूं। तो देखिए सट्टा बाजार फिलहाल के समर्थन में यहां पर दो सौ पंचानवे से तीन सौ पांच सीटें जीतने का अनुमान लगा रहा है और Congress पचपन से पैंसठ। तो देखिए पूरा मिलाकर बात करें तो पहले जब वोटिंग नहीं हुई थी तो पहले सट्टा बाजार भाजपा को तीन सौ पंद्रह से तीन सौ पच्चीस सीट दे रहा था और अब इसने सीटें घटाकर दो सौ पंचानवे से तीन सौ पांच कर दिया है। तो देखिए आसपास जो माहौल चलते हैं, जिस तरीके से वहां पर भाव लगते हैं और उसी तरीके से सट्टा बाजार अपने फाइनल रिजल्ट्स को जनता के सामने दे देता है। और इसी तरीके से सट्टा बाजार की बात करें, प्रशांत किशोर, योगेंद्र यादव, किसी ने ये नहीं कहा कि BJP नहीं जीत रही है। हाँ सीटें कम आ रही हैं। अब विपक्ष ये कह रहा है कि जीत जाए भी तो क्या हुआ, भगवान करे कि ये कमजोर सर, लंगड़ी लूल्ही सरकार बने। आपको मैं समझाती हूँ कि लंगड़ी लूल्ही सरकार बनने में क्या होता है। देखिए ऐसे में बड़े फैसले फिर केंद्र नहीं ले पाएगी। बड़े फैसले जैसे Modi कह रहे हैं कि आएंगे तो चौंकाने वाले बड़े फैसले लेंगे। जनसंख्या कंट्रोल नियंत्रण बिल के लिए बहुत ज्यादा चर्चाएं देश में हो रही हैं। देखिए आप देख सकते हैं आसपास की जनसंख्या कितनी बढ़ गई है, ग्लोबल वार्मिंग है, देश की इतनी बड़ी विपत्ति आ रही है सामने क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ गई है। इस तरीके से नौकरियों में भी मान लीजिए कमी, तो वो क्यों हो रहा है? जनसंख्या कंट्रोल के कारण जो नहीं हो पाया भारत देश में, अन्य देशों में जनसंख्या बिल है तो कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री लौटेंगे तो हो सकता है कि ऐसी बातें हो जाए। और एक और बात, पीओके, पीओके को लेकर भी प्रधानमंत्री फैसला बड़े ले सकते हैं। इन्हीं सब फैसलों पर विपक्ष को तिलमिलाहट हो रही है। विपक्ष कह रहा है कि भगवान करे कि अगर सट्टा बाजार ये कह रहा है तो लंगड़ी और लूल्ही सरकार बने। तो इसमें क्या होता है कि सरकार के पास दम उतना नजर नहीं आएगा जो आपने दोनों फेजों में देखा हो, 2014 इलेक्शन, 2019 इलेक्शन, क्या गजब की जीत रही। और इस बार भी कहा जा रहा है कि 303 सीटों से पार तो हो जाएगा, तो आप फिर बड़े फैसले ले पाएंगे। लेकिन अगर 300 से कम सीटें दर्शकों आएंगी तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी केंद्र सरकार को। लेकिन अभी तो नारे दिए जा रहे हैं, लेकिन 400 तो कोई भी सट्टा बाजार नहीं कह रहा है। तो भाजपा के लिए वैसे भी कोई घाटे का सौदा कहीं नहीं हो रहा है। बात करें तो भाजपा जाहिर सी बात है यहां पर हर विश्लेषण में, हर आंकड़े में जीतती नजर आ रही है। लेकिन मैंने आपको बार बार कहा, हम इन बातों पर नहीं जाएंगे, हम केवल और केवल इंतजार करेंगे 4 जून का। जाहिर सी बात है लोकतंत्र के इस पावन अवसर पर हमें केवल नतीजों पर इंतजार करना है, न सट्टा बाजार को सच मानना है, न किसी और के विश्लेषण को सच मानना है। लेकिन मोल भाव होते रहते हैं। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होती। उन्होंने भी बोला कि भाजपा आराम से क्लीन स्वीप करेगी, हो सकता है कि ज्यादा सीटें ही आए, 303 से पार आए और तमाम तरह की बातें। अब India गठबंधन पूरा अपना माहौल बनाने में जुटा हुआ है। आप देखिए विपक्ष के, की बड़ी साजिश की कई जगहों पर जो है, यहाँ पर Congress के नेता के घर से वोटर आईडी कार्ड्स पाए गए हैं 200 से ज्यादा। ये क्या है? ये धांधली है। और आज एक और चर्चा आपने नहीं सुनी होगी कि विपक्ष जो है आंदोलन करेगा अगर Modi सरकार जीत गई तो, क्योंकि हमें पता है कि हर जगह हम जीत रहे हैं। देखिए ऐसे कैसे हो जाएगा, जहां पर आपके हित में रिजल्ट्स आते हैं, कर्नाटक में आ गए, जहां जहां आपकी सरकार है वहां वहां अच्छा हो गया, वोटिंग हुए और नतीजे जो आए ईवीएम ठीक रहा, आपके सारे पेपर्स ठीक रहे और आपने बटन दबाया वो ठीक रहा। जहां Modi सरकार जीत गई वहां पर गलत हो गया, जन आंदोलन करेंगे। पर अधिकार का मतलब ये नहीं है जो जनता को अधिकार भारत के अंदर मिला है कि आप गलत बातों पर भी अपना हंगामा करते नजर आएंगे। लेकिन आप देख रहे हैं इस माहौल में लगातार हंगामे की कोशिश और साजिश नाकाम होती नजर आ रही है। Modi सरकार ने बोल दिया किसी को जो करना है करते रहे, मुझे फर्क नहीं पड़ता। तीसरे कार्यकाल में मैं डेफिनेटली आ रहा हूं और बड़े फैसले लेता नजर आऊंगा। बता दें आपको प्रधानमंत्री के बाद सुनहरा भविष्य लोग Amit Shah और CM Yogi में देख भी रहे हैं। तो देखने वाली बातों की खैर ये तो खैर बात की बात है, लेकिन अभी चर्चा करें तो सट्टा बाजार में देखिए एक बार मैं आपको बता देती हूँ, मैं बार बार बोलूंगी कि इस पर आप विश्वास मत कीजिएगा क्योंकि हो सकता है कि कुछ कुछ सीटों का अनुमान गलत भी निकल जाए। देखिए लखनऊ से राजनाथ सिंह जी जीत रहे हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, रक्षा मंत्री हैं, सबसे दिग्गज नेता। इसके साथ मैं आपको बता दूं अमेठी से smriti irani के मुंबई सट्टा बाजार ने कहा है कि वो जीत सकती हैं। मैनपुरी से डिंपल यादव, जहां पर जयवीर सिंह की नेक टू नेक फाइट थी, यहां पर जो कहा जा रहा है कि अगर जीती भी डिंपल यादव तो कुछ ही वोटों से जीतेंगी और जयवीर भी जीत सकते हैं। तो मैंने आपको बोला ना कि बहुत ज्यादा विश्वास करने की जरूरत नहीं है, लेकिन इस सट्टा बाजार के हिसाब से मैं आपको बता रही हूं मैनपुरी से डिंपल यादव जीत सकती है और कन्नौज से अखिलेश जीत सकते हैं। देखने वाली खैर बात होगी, लेकिन मैं बार बार कह रही हूं कि सट्टा बाजारों का अनुमान हमेशा सटीक नहीं निकलता है। बातचीत करें तो उत्तर प्रदेश में मुंबई सट्टा बाजार के हिसाब से भाजपा को पैंसठ से छियासठ सीटें मिलने की कवायद तेज है। सत्तर पार तो नहीं हो रहा है, CM Yogi ने भी बोला अस्सी की अस्सी, लेकिन खैर नेता हैं, कुछ भी बोल देते नेता, लेकिन जरूरी नहीं है। एक पार्टी की मजबूती दिखाने के लिए आपको बोलना पड़ता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि जितनी सीटें नेताओं ने कह दी उतनी आएंगी ही। CM Yogi हो जाए, प्रधानमंत्री हो जाए, यूपी की अस्सी केस की बात करें, बट ऐसा होता नजर बिल्कुल नहीं आ रहा है। और इसी तरीके से यहां पर बड़े बड़े दिग्गज, देखिए मेरठ से रामायण के राम यानी कि अरुण गोविल, उनको भी जीतने की संभावना बताई जा रही है कि वो भी जीत सकते हैं मेरठ से और कोई दिक्कत वहां पर नहीं आएगी। इसी तरीके से बड़े बड़े दिग्गजों की साख दाव पर लगी थी। Rahul Gandhi की बात मैं आपको बताना भूल भूल गई, जहां Rahul Gandhi भी यहां पर रायबरेली से जीत सकते हैं और एक और जगह है वायनाड, वहां से भी लड़ सकते हैं। अब दोनों जगह से अगर दोनों जगह जीत जाते तो एक जगह सीट छोड़नी पड़ सकती है। सेवन फेज की वोटिंग से पहले एक बड़ा अनुमान मुंबई सट्टा बाजार का चौंकाने वाला है और भाजपा को यूपी में अच्छी सीटें दे रहा है। छियासठ कम नहीं होते हैं, अच्छी खासी सीटें होती हैं। तो देखिए एक बार फिर से CM Yogi का जलवा यहां पर उत्तर प्रदेश में बरकरार होने वाला है, ऐसी भविष्यवाणी सट्टा बाजार लगातार नजर आ रहा है। बातचीत करें तो भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए को चौसठ से छियासठ, तो जोड़िए दर्शक दो सौ पंचानवे से तीन सौ तीन और इसमें चौसठ एनडीए की ऐड हो जाती हैं। तो जाहिर सी बात है कि यहां पर तीन सौ तीस के आंकड़े जो है वो आराम से पार होते नजर आ रहे हैं। देखने वाली बात होगी कितनी सीटें आती हैं। फिलहाल हमें तो रिजल्ट्स का इंतजार करना, जो मैं आपको बार बार कह रही हूं। तो आपकी जो भी राय हो जरूर कमेंट में बताइएगा। शुक्रिया।